हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। देखिए, SUZLON ENERGY पे बहुत सारी रिक्वेस्ट आई वीडियोस कंपोज करने के लिए। बेसिकली मैं छोटे जो स्टॉक है उस पर वीडियो आ, बनाना उतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं सोचता हूँ, बिकॉज मैसेज बहुत लोगों तक पहुँचता है। अगर आपका कमाया हुआ एक भी रुपया हमारे वजह से चला गया या फिर आपने बहुत लंबे समय तक किसी स्टॉक को होल्ड किया और आपका पैसा चला गया, तो कहीं ना कहीं आपके दिल से जो आ निकलेगी, जो आपको वो फीलिंग आएगी, उससे हमें भी इफ़ेक्ट पड़ेगा। बहुत सारे लोग हमें आज भी आलोक इंडस्ट्रीज़ के रिगार्डिंग कमेंट करते हैं, इसीलिए मैंने आलोक इंडस्ट्रीज़ पे कवर करना ही छोड़ दिया। लेकिन आज भी जब से मैं उस स्टॉक को कवर कर रहा था, वहाँ से भी वो स्टॉक आज भी प्रॉफिट पे है, क्योंकि फिफ्टीन सिक्सटीन रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा और मैं स्टॉक को तीन रुपये चार रुपये से आपके सामने रख रहा था। इवन सिक्सटी रुपीज़ तक का मोमेंटम उस स्टॉक ने किया था। जिन लोगों ने पैसा बनाया वो आज भी हमें काफ़ी ज़्यादा अप्रिसिएट करते हैं। बाकी जिन लोगों ने सिक्सटी रुपीज़ पे पोजीशन बनाया, डेफिनेटली उनके लिए काफ़ी घाटे का सौदा होगा। आज मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा, जितने भी पेनी स्टॉक हैं, ये नाम से काम उससे भी ज़्यादा अच्छा करते हैं। पेनी स्टॉक का मतलब क्या है आपको अच्छी तरीके से पता है। पेनी स्टॉक का मतलब ये आपको पेन देना, मतलब गेन तो बहुत कम मिलेगा बट पेन आपको बहुत मिलेगा। तो वो पेन नहीं लेना है, कब आपको पेन होगी इस चीज़ को समझिएगा। मैं सुजलॉन पे काफ़ी अच्छी चीज़ें आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ, पूरी वीडियो देख के जाइएगा। आपको, आपको अपने कैपिटल का उतना ही हिस्सा लगाना है जितने हिस्से में आपको पेन ना हो। मतलब अगर आपने आठ रुपये के वन थाउजेंड शेयर खरीदे तो आपका इन्वेस्टमेंट गया एट थाउजेंड का। ये कब कीजिएगा? जब आपका कैपिटल ऑलमोस्ट फाइव लाख के आसपास में है। मतलब फाइव लाख का आपका कैपिटल है जिसमें आपने आठ हज़ार का रिस्क ऐसे स्टॉक पे लिया जो रॉकेट हीरो या जीरो हो सकता, बट जीरो होने से पहले आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी, आप उससे पहले ही एग्जिट कर जाएंगे। ऐसा नहीं कि पूरा पैसा गुल हो जाएगा। अगर आप एक लाख के कैपिटल पे हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ दो से ढाई परसेंट, मतलब दो से ढाई हज़ार का ही इस स्टॉक का माल खरीदना, आपको पेन नहीं होगी। आपको, आपने एक लाख पे ढाई हज़ार का रिस्क खेला ना, आपको रात को चैन की नींद आएगी। बट आपने अगर पूरा एक लाख आपने रिस्क में लगा दिया, मैं डेफिनेटली के साथ और दावे के साथ कह सकता हूँ आप पैसे नहीं बना के जाएंगे इस स्टॉक से, आप पैसे गंवा के जाएंगे। अब आती है बात इस स्टॉक पे, तो पहले तो कोई रिकमेंडेशन नहीं है। मैं बिल्कुल क्लियरली आपके सामने ये कहना चाहूँगा कि मैं इस स्टॉक पे खुद भी एक पैसा नहीं लगाया हूँ और आपको भी नहीं कहूँगा लगाने के लिए। बट स्टॉक की रिव्यू होनी चाहिए, बिकॉज इससे मैसेज बहुत लोगों तक पहुँचती है और कहीं ना कहीं सोचने का जरिया, सोचने का नज़रिया बदलता है।
अभी बात करूँगा सुजलॉन पे पैसे क्यों नहीं लगाने चाहिए। Because SUZLON ENERGY एक ऐसा दिग्गज क्वालिटी शेयर था अपने टाइम पे, जैसा आज के डेट में रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है, आईआरसीटीसी है और न जाने कितने सारे शेयर्स हैं जो रेंडमली आपको पैसे बना के दे रहा। इन्फोसिस है, आप वहाँ पे एक लाख रुपए के अगर दाव लगाते हैं ना इन्फोसिस पे, तो आपको रात को चैन की नींद आएगी, because वो स्टॉक आपके पैसे को, आपके कैपिटल को पूरी तरीके से ख़त्म नहीं होने देगा और ख़त्म होने से पहले आपको बहुत मौके मिलेंगे, तब आप उससे एग्जिट कर जाएंगे। यस बैंक की कहानी अगर आपके दिमाग में आ रही होगी तो यस बैंक हमने आपको बहुत पहले कहा था कि इस कंट्रोवर्सी वाले स्टॉक से बाहर निकल जाइए, बट लोग क्या सोच रहे थे, अट्ठारह सौ रुपये बारह सौ रुपये का भाव वाला स्टॉक अगर पचास साठ रुपये में मिले तो किसी को भी लालच आती है। तो SUZLON ENERGY पे अगर आप पैसे लगाए हैं या फिर लगाना चाहते हैं, आप एकदम छोटा सा कैपिटल लगाइए, रिस्क अगर लेना चाहते हैं छोटा सा लीजिए, रिवार्ड आपको खुद ही खुद इसमें बड़ा मिल जाएगा। Because ये आठ रुपये का स्टॉक आठ सौ रुपये तक भी जा सकता, इवन सोलह सौ रुपये तक भी जा सकता, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। Because company का बिजनेस मॉडल जो है वो काफ़ी अच्छा है, इसलिए कि रिन्यूएबल एनर्जी का इनका बिजनेस मॉडल है। और आप तो देख ही रहे हैं एनर्जी की क्राइसिस कितनी ज़बरदस्त चल रही है, जिसमें ये कंपनी क्या करती है, तो ये कंपनी विंड टरबाइन जनरेटर, मतलब विंड मतलब हवा को यूज करते हुए ये इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज पे मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ, बाकी इनका बिजनेस मॉडल और कुछ नहीं है। मैं आपको इसका फाइनेंशियल डेटा एक बार चेक करवाता हूँ, जिससे आपको क्लियर विजन मिलेगा कि क्यों इस स्टॉक पे दावा नहीं खेलना चाहिए। आ, अभी तो थोड़ी सी ठीक ठाक है, बट पीछे का अगर 2019 पे आप देखिएगा तीन क्वार्टर, तो तीन चार क्वार्टर में इनकी प्रॉफिट नहीं रही, ये कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी रही। क्लियरली 700-800 करोड़ की लॉस होती थी, कंटिन्यूसली लॉस होती थी। बट पिछले दो सालों में इस स्टॉक ने अपने डेट को कम किया, मतलब अपना जो आ, इनका जो आ, पैसे उधार के लिए हुए थे वो इस स्टॉक ने कम किए, सबसे पहली अच्छी बात है। दूसरा, इस स्टॉक पे अब बहुत सालों के बाद में पिछले क्वार्टर में इसमें प्रॉफिट देखने को मिला था पंद्रह करोड़ की। ये एक और पॉजिटिव साइन है जिसके वजह से लोग इंटरेस्टेड हो रहे हैं। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इनकी जो डेट थी वो कितनी थी, बोरोविंग कितनी थी, तो आप देख पा रहे होंगे कि पंद्रह हज़ार करोड़ सत्रह हज़ार करोड़ से बढ़ते बढ़ते ये चले आई थी। बट पिछले तीन चार सालों में, पिछले तीन चार क्वार्टर्स में आप मान, मान सकते हैं, मार्च 2021 का क्वार्टर जिसमें इन्होंने अपना डेट को कम किया, फिर मार्च 2022 का एक साल के बाद में वहाँ भी थोड़ा सा इनका डेट कम हुआ, और फाइनली अभी जो सितंबर क्वार्टर में है वहाँ पे भी इन्होंने अपने कर्ज को कम किया। तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव चीज़ है और इनका जो बिजनेस मॉडल है जिस सेक्टर पे है वो एक और अच्छा इसके लिए पॉजिटिव बात है। लेकिन सबसे दर्दनाक और सबसे डरावना जो पिक्चर है ना, वो यहाँ पे झलकती है। क्यों? प्रमोटर्स की holding only fourteen percent, F I I इस स्टॉक पे सात परसेंट का माल उठाए हैं, बट ये पोजीशन बहुत पहले से बनी हुई है। मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ। इस चीज़, इन सभी चीज़ों को पाने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना चाहिए अगर ये चीज़ आपको अच्छी लगी तो। एफ I I की अगर मैं डेटा की बात करूँ तो डेटा आपको नज़र आ रहा होगा कि ये मार्च 2020 से ही इन्होंने अपना पोजीशन बनाना स्टार्ट कर दिया था। ये कल और परसों माल नहीं खरीद के बैठे हुए हैं। और देखिए यहाँ तक तो इन्होंने माल खरीदा सितंबर 2022 तक, बट अक्टूबर के क्वार्टर में यहाँ पे माल बेचा गया। इस चीज़ को क्लियरली ध्यान पे रखिएगा कि माल बेचा गया सितंबर अक्टूबर क्वार्टर में। अगर मैं डी I S की बात करूँ तो डी I S का डेटा आपको काफ़ी ज़बरदस्त और चौंकाना लगेगा और इस चीज़ को बिल्कुल आप इसे हल्के में न लीजिएगा। इससे बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाती है कि भैया जो बड़े मछली है ना, वो अपना पोजीशन बना रहे हैं या फिर एग्जिट कर रहे हैं। तो आपको नज़र आएगा कि यहाँ पे देख लीजिए, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की जो जर्नी है वो आपको अच्छी तरीके से पता है कि क्या स्थिति है, और बहुत सारे यहाँ पे और बड़े-बड़े फंड्स हैं। बट सबसे चीज़ें हैं कि डी I I ने पाँच परसेंट दो हज़ार मार्च में 2020 में इनकी पोजीशन थी, जून में ये सोलह परसेंट हुई, सत्रह परसेंट हुई, और देखिए अभी कंटिन्यूसली यहाँ पे माल बेचा जा रहा और आप और हम माल को खरीद रहे हैं। इस चीज़ को ध्यान पे रखिएगा, ध्यान पे रखिएगा इस चीज़ को। देखिए चौदह से ये तेरह परसेंट पे आया और तेरह से ये फिर पंद्रह परसेंट पे आया और अचानक से यहाँ पे स्टेक सेल किए गए हैं सितंबर क्वार्टर में। सितंबर क्वार्टर में यह धड़ल्ले से माल बेचा गया डी I S की तरफ से, और अक्टूबर में भी यहाँ पे धड़ल्ले से माल बेचा गया। तो भैया जब बड़ी मछलियाँ इन स्टॉक से अपनी प्रॉफिट बुक करके निकल रहे हैं तो माल खरीद कौन रहा? तो भैया आपको पता ही होना चाहिए कि सबसे ज़्यादा उतावला और सबसे ज़्यादा जो रेस में आगे रहते हैं स्टॉक को बाई करने में, वो हमारा पब्लिक है, जो रिटेल इन्वेस्टर है। और यहाँ पे देखिए इन्होंने सब जगहों पे माल बेचा था और यहाँ पे माल दबा के ख़रीदा 63 परसेंट के बाद में 70 और 72। ये काफ़ी डरावना है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स, because सबसे ज़्यादा पैनिक कहाँ पे होती है? पब्लिक पे होती है। जिस दिन ये स्टॉक गिरेगा ना, वन वे गिरावट आएगी, because ये सारे लोग उस समय कुछ नहीं सोचेंगे कि लॉस हो रहा प्रॉफिट हो रहा है। स्टॉक की एनालिसिस करता हूँ, फंडामेंटल्स चेक करता हूँ, खरीदने से पहले कभी नहीं देखेंगे और बेचने के बाद देखेंगे। ये सारी चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। SUZLON ENERGY एक बहुत अच्छा सेगमेंट पे है, बिजनेस एनर्जी के सेगमेंट पे। अगर आपका मन नहीं मानता है तो आप अपना दो से ढाई हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार जैसी जिसकी कैपिटल है उस पर रिस्क लेके इस स्टॉक पे बन सकते हो, वो भी मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। ये आपका ऑन डिसीजन होना चाहिए कि मैं कितने का रिस्क लेना चाहता हूँ, जिससे आप सेफ भी रहेंगे और आप इस स्टॉक की जर्नी का एंजॉय भी कीजिएगा। ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी बिना रिस्क में। ज़्यादा आप उतावला ना होएं और सिंगल बास्केट पे सारे एग्स को ना रखें। ये वॉरेन बफेट का कमेंट है और कमिटमेंट है और उन्होंने कोटेशन भी लिखा है। Because अगर बास्केट एक गिरेगा तो पूरा का पूरा जो जितने आपने एग्स रखे हैं ना, जितने शेयर खरीद के रखे हैं ना, सब टूट जाएगा। जितना पैसा आपने लगा रखा सब ख़त्म हो जाएगा। तो आपको डिफरेंट डिफरेंट बास्केट पे आपको एग्स रखने चाहिए, मतलब अलग अलग शेयर्स खरीद के आपको पोर्टफोलियो पे डालना चाहिए। इससे आपका कैपिटल ग्रोथ होगा, आपको लॉस प्रॉफिट से आपका पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई रहेगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं होएगी। ये सारी चीज़ें होंगी। अगर आप हमें कमें कहेंगे, कमेंट करेंगे तो मैं आपको 10-15 स्टॉक ऐसे बता दूंगा जिस पे हाईली पोटेंशियल है कि आपका कैपिटल बहुत ही सुरक्षित रहेगा। लीजिए मैं वीडियो पे बहुत सारे स्टॉक्स बता देता हूँ। आप जा सकते हैं large cap large cap large cap sector पे, तो आपको बैंकिंग से ICICI bank, Kotak Mahindra bank, HDFC bank, IT से इन्फोसिस, टीसीएस, विप्रो और ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से Maruti, Hero Honda, Tata Motors, Ashok Leyland, ये सारी चीज़ें आप ले सकते हैं। फार्मास्यूटिकल पे मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ, मैं उस सेक्टर को ट्रैक भी नहीं करता हूँ, तो आप उससे आप चुन लीजिएगा। और बाकी ऑयल एंड गैस सेगमेंट से रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है, उनका दो कोर बिजनेस है। <laughs> बहुत सारे वीडियोस पे बात करूंगा, ये वीडियो ऑलरेडी बहुत बड़ा हो चुका, तो प्लीज़ वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत thank you.